नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएँगे सेव वाला कढ़ी। ऐसा कढ़ी आपने नहीं बनाया होगा। इसके लिए हम एक कटोरी बेसन लिए हैं, स्वादानुसार नमक, एक चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच हल्दी और आधा चम्मच जीरा। हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, हम इसको अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा की तरह गूँथ लेंगे। हम एक साथ पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। आटा की तरह गूँथने के बाद हम इसको नमकीन वाले मशीन में डालेंगे। इसके बाद इसका ढक्कन अच्छे से बंद कर लेंगे और एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। देखिए, हमारा कढ़ाई में तेल गर्म हो गया है। अब हम इसको, इसका हैंडल पकड़ के अच्छे से घुमाएँगे और इसको तेल में डालेंगे। हम इसको मध्यम आंच में पकाएँगे। देखिए, हमारा सेव कितने अच्छे से बन गया है। हम इसको धीमी आंच में पका के दोनों तरफ़ अच्छे से पलट लेंगे। हमारा सेव तैयार हो गया है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और हम एक कटोरी में अब बेसन लेंगे और उसमें गरम मसाला डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी डालेंगे और स्वादानुसार नमक डालेंगे और इसमें हम आधी कटोरी दही डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे। हम इसका अच्छे से घोल बना लेंगे और इसमें ऐसा घोल बनाएँगे कि गुठलियाँ ना पड़े। अब हम कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। उसके बाद हम इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसको अच्छे से भुनेंगे। इसके बाद हम इसमें लहसुन पेस्ट और हरा मिर्च पेस्ट डालेंगे। इसको भी हल्का सा भून लेंगे। हल्का सा भूनने के बाद हम इसमें हल्का सा चीनी ऐड करेंगे। इसके बाद हम इसमें मंगरेल डालेंगे, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। अब इसको हम अच्छे से पका लिए हैं। अब हम बेसन का घोल डालेंगे और इसको मध्यम आंच में पकाएँगे और दो दो
हम इसको अच्छे से चलाते रहेंगे ताकि ये कढ़ाई के तलवे में ना पकड़े। अगर नहीं चलाएँगे तो ये नीचे से कढ़ाई के तलवे में पकड़ लेगा। हम इसको पका लेंगे। देखिए इसमें उबाल आ गया है।
और दोस्तों, आप भी इस तरीके से एक बार कढ़ी ज़रूर बनाइए और कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आपने बनाया कढ़ी कैसा बना और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए, कढ़ी में उबाल आ गया है और अब हम इसको गाढ़ा होने तक पकाएँगे। देखिए, ये गाढ़ा हो गया है। अब इसको हम हल्का सा ठंडा होने पर सेब डालेंगे और इसको अच्छे से चला लेंगे और इसके ऊपर अब हम धनिया पत्ती डालेंगे।